नमस्कार मैं भाशा और आप देख रहे हैं निउस क्लिक पर खोश खबर कायकरम पांश विधान सभा चुनाओं की तैयारी कितने जोर शोर से चल रही है इसका सहज अंदाजा विपक्षी दलों के हां होने वाले पढ़ने वाले चापों मंत्रियों नेताओं के पार्टी छोड़ने एक के इधर से उधर आने और पार्टी से निकाले जाने मुख्य मंत्री द्वारा ढूंड ढूंड कर दलितों के घर उनके साथ खाना खाने का फोटो शूट जहां पर वा पत्तल और कागश के गिलास में खापी रहे हैं इस तरह की जो कैचिंग हेडलाइन्स हैं जो दिन रात हमें आपको दिखाई जाती हैं उससे अंदाजा लग जाता है कि चुनाओ किस तरह से तयार हो रहा है चुनावी माहौल किस तरह से गरमाया हुआ है ऐसे में ध्यान देने की बात ये है कि बहुत सी चीजें हमें दिख रही है बहुत सी चीजें हमें दिखाई जा रही है और कहने की जरूरत नहीं कि इन दोनों से ज़्यादा वे कहानिया अंतर कहानिया हैं जो दबाई जा रही हैं जो हम तक आप तक मद्दाताओं तक पहुशने नहीं दी जा रही हैं इसलिए राजनीती के बारे में बहुत पुरानी कहावत है कि जो दिख रहा है वह वैसा नहीं है जो लोग जो बाहर से दिखाई देता है उसे वैसे ही समझते हैं ऐसे लोग उनकी राजनीतिक दृष्टी ऐसे पत्रकार उनकी पत्रकारिता की दृष्टी निश्चित तोर पर या तो ना समझी भरी होती है या वे मद्दाताओं को ना समझ बताने की जताने की कोशिश करते ह खबर की खोज, सच की परताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ, बेभाग, सत्ता का जूट, बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता, दाखती है, सवाल, दरसवाल सबसे पहले हम चलते हैं कश्मीर, कश्मीर जहां लोकतंत्र का चौथा खंबा, यानी मीडिया, एक बार फिर बेहर शातिराना धंग से इंडियन स्टेट के निशाने पर है हम सब जानते हैं कि 5 अगस्त 2019 को जब आर्टिकल अनुछेद 370 हटाया गया था, तब से लेकर आज तक हर कदम पर कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में अभिव्यक्ती की आजादी पर सीधा हमला बोला जा रहा है पत्रकारों को सीधे निशाने पे लिया जा रहा है और जो अभी हुआ है वह निश्चित तोर पर बेहद चिंता का मुद्दा है जिस तरह से दिन दहाडे सब के सामने कश्मीर प्रेस क्लब को खतम कर दिया गया पहले वहां मुठ्थी भर सरकारी पैरोल या उसके इर्दगिर्द घूमने वाले पत्रकारों के जरिए वहां के स्टेट ने वहां की पुलिस प्रशाशन ने उस पर कबजा करने की नाकाम कोशिश की और फिर उसे बंद कर दिया इससे लगता है कि कश्मीर प्रेस क्लब एक एहम भूमी का निभा रहा था वहां पर मीडिया के लिए सिर्फ मीडिया के लिए ही नहीं जो तमाम आवाजे हैं उनको सुरक्षिट ढंग से देश दुनिया तक पहुचाने का दरसल कश्मीर प्रेस क्लब एक ऐसा जीवन्त अड़ा था जहां तमाम पत्रकार खुद को सुरक्षिट महसूस करते थे और संकट में पड़े पत्रकारों के पक्ष में कश्मीर प्रेस क्लब खड़ा होता था हमने देखा कि जब हमला कश्मीर प्रेस क्लब पर हुआ देश भर से तमाम जो प्रेस क्लब हैं वह उसके समर्थन में उत्रे तमाम अलग-अलग संग्ठन जो मीडिया के हैं वह उत्रे और उन सब ने एक स्वर में कहा कि जिस तरह से कश्मीर प्रेस क्लब को खतम किया गया है यह सरासर लोकतंत्र पर, लोकतंत्र के चौथे खंबे पर हमला है इस पूरे मसलेपर बहुत पैनी निगाह बनाई हुई थी नियूस क्लिक ने, नियूस क्लिक के पत्रकार अनीज, जरगर से हमने बात चीत की, आईए देखते हैं कि वह इस पूरे घटना क्रम को कैसे देखते हैं अनीज जी आप ये बताएं कि आप नियूस क्लिक के साथ जुड़े हुए हैं कश्मीर लंबे समय से आप वहीं से रिपोर्ट कर रहे हैं ये जो हमला हुआ कश्मीर प्रेस क्लब पे इसे कैसे देखा जा सकता है और क्यों एक प्रेस क्लब जो बहुत लंबा चोड़ा भी नही है जिसका बहुत लंबा इतिहास भी नहीं है उसे इस तरह से निशाने पर क्यों लिया गया आप क्या सोचते हैं देखें कश्मीर प्रेस क्लब सिर्फ एक बिल्डिंग ही नहीं सिर्फ एक प्रिमिसेज ही नहीं इसका एक बहुत इंपॉर्टन रोल रहा है इस्पेशली पि कश्मीर में जिसमें सारा इंटरनेट, मॉबाइल सर्विसेज, तमाव के दमाव जगाएं, रेस्टरांस, कैफेज, जो भी यहां पे बिजनस इस्टैबलिश्मेंट थे, लबतर थे, सब कुछ बंद रहा और पूरा पूरी जो लाइफ थी, वो ठाप हो भी है और इस टाइ का जिनका यहां पे कश्मीर में आफिसेज नहीं है, यहां पे काफे सारे लोग इंटरनाशनल औरगनाईजेशन के साथ, नाशनल औरगनाईजेशन के साथ काम करते हैं, तो उनके लिए उनके पास आफिसेज नहीं है, तो वो वहां पे बैठ के काम कर पाते थे, और वहां किश्मीर प्रेस कलब, बाकी प्रेस कलब जो बिली में हमने देखे, जो जम्मू में या रॉबे में उन प्रेस कलबंव से मुक्तलिफ इसलिए है क्योंकि यह सिर्फ एक जगा ही नहीं, स्पेस ही नहीं, यह एक इंस्टिटूशन हो प्यार हो रहा था पिष्ले दो सालों में, जहाँ पे ये एक काफी वोकल बॉडी जो इलेक्टेड बॉडी थी जो सहाफियों की पत्रगारों की जो यहाँ पे प्रेस प्रीडम था उसके उसके लिए अडोकेशी करती थी क्योंकि पिछले हमने देखा हैं पिछले दो-तीत सालों में जो कटगने हैं जो अथोरिटीज का यहाँ पे रोल रहा है सहाफियों को काम करने से काफी उसमें अर्चने डाली जा रही है कहीं को समद किया गया पुली स्टेशन कहीं को पे कांट्रिवर्शल लॉज लाइक यूए पिए उतके अंदर बुख किया आज तक्रीब दो दिन पहले एक जोर्निस्ट को पीएस से लगाया गया और उसको एक जेल में बेज़ दिया है कश्मीरवादी से बाहर बाहर बेज़ दिया कश्मीरवादी से और इसमें एक कश्मीर प्रेस क्लब का एक क्यूंकि इसमें तकरीमत तेरा ओर्गनाइजेशन त्रेरा यूनियन जर्निस्ट है चाहे वो पोड़ोग्राफर्स की असोसेशन हो कॉर्सपॉंडर्स की असोसेशन हो वो सम मिलके उन्हों स्टेट्मेंट्स दिये हैं और काफी जबूब पर जैसे सजाद्बुल की केस में आप रीसेट्लि उन्होंने काफी इंपॉर्टन इन्होंने कोई क्रिमिनल अक्टिविटी नहीं की तो ये बहुत वोकल बाड़ी थी जो इसी संदर में पत्रकार सजाद गुल का जिक्र करना बहुत जरूरी है 23 साल के हैं पत्रकार सजाद गुल और पिछले कुछ समय से पूरी की पूरी स्टेट मशीनरी ने उन्हें निशाने पे लिया हुआ है जैसे ही उन्हें जम्मू कश्मीर जिला कोट ने 15 जनवरी को पुराने मामले में जमानत दी पुलिस ने उनके उपर पब्लिक सेफटी एक्ट लगा दिया परिवार वाले सदमे में हैं क्योंकि वह मान के चल रहे थे कि उनका जो बच्चा है उनका जो युवा पत्रकार है वह बाहर आएगा उसकी तैयारियां थी लेकिन कश्मीर के लिए इस तरह से पत्रकारों को निशाने पर लेना एक पुरानी रवायत है जो लगातार बढ़ती जा रही है हमले लगातार बहुत तीखे होते जा रहे हैं आईए मिलकर चलते हैं उत्तरप्रदेश की सरजमीन पर यहां पर भ्रम और दुविधा बहुत तगडी है क्योंकि दाव पर बहुत कुछ लगा है 2022 में जो होगा उसका सीधा असर 2024 के आम चुनाओं पर पड़ेगा जिस तरह से यहां पेचो खम हैं भाशपा के खेमे में भी जिस तरह से खलबली है जिस तरह से एक तरफ योगी आदितिनाथ हैं दूसरी तरफ मोदी अमिश्या और उनकी पूरी की पूरी ब्रिगेड है इनके बीच के जो अंतरकला हैं और उसके परिणाम स्वरूप जिस तरह की बेचैनी जिस तरह की आबाजाही हमें दिखाई दे रही है खास तोर से पिछड़े समुदाय के जो नेता हैं वो जिस तरह से भाशपा का दामन छोड़कर समाजवादी पार्टी तक पहुचे हैं उससे एक बात बहुत साफ हो गई है कि सब कुछ भला नहीं है जिस तरह से आकरोश फूटा है जिस तरह से लोगों ने पार्टी छोड़ी है उससे यह परसेप्शन यह अवधारना जरूर गई है कि ऐसा नहीं है कि योगी और मोदी की जितनी भी संयुक्त फोटो आ जाएं वे सब एक यह बताने में काम्याब नहीं हो पाई है कि भाश्पा में जो चल रहा है वह सब सही है कितना गरबढ है जमीन पर कितना असर है यह तो आने वाले समय में ही पता चलेगा क्योंकि साथ ही साथ हमें यह भी दिखाई दे रहा है कि पश्चमी उत्तरप्रदेश में जहां किसानों का आंदूलन बहुत तीखा रहा उसकी धार बहुत तीखी रही उसे मैनेज करने के लिए सारा जोर लगा दिया गया है जिस तरह की जो रजमाईश चल रही है वह बहुत बल डालने वाली है नेता या किसान नेता जिस तरह से पल्टी खा रहे हैं कभी एक दिन वह एक बयान देते हैं तो दूसरे दिन पल्टी खाकर मुझफर नगर दंगों में कटगरे में रहे भाशपा के नेता बहुत प्रमुक्ष चहरा संजीव बालियान के साथ फोटो खिचाने पहुच जाते हैं यानि भीतर ही भीतर बहुत कुछ पक रहा है और वहीं हमें दिखाई देता है कि मुख्यमंत्री योगी आदितिनात लगातार हिंदू-मुसल्मान का राग अला पे जा रहे हैं कहराना कहराना माफिया माफिया ऐसे जब रहे हैं मानो पिछले पांस साल से जो लगातार दावे ठोक रहे थे वे खुद ही भूल गए हों अभी देखिए न उत्तर प्रदेश सरकार लगातार या दावा ठोक रही थी कि उसने सबको ठोक दिया है सारे माफिया के घर गिरा देए हैं संपत्ती जब्त कर ली है उनको कहीं का नहीं छोड़ा है और एन चुनाओ के वक्त ऐसा लगता है कि वह अपने पिछले पांस साल भूल चुके हैं वह वही दुहाई दे रहे हैं हिंदू मुसल्मान कर रहे हैं आखिर माजरा क्या है तमाम जगों पे चुनाओ लड़ने की उनकी बात थी वापस वह पहुचे अपनी सुरक्षिस सीट गोरखपूर आए चलते हैं योगी जी के ग्रिह नगर वहाँ के वरिष्ट पत्रकार मनो सिंग से जानने के लिए कि भीतरी भीतर क्या खिचडी पक रही है क्या कुछ चल रहा है अभी हालात क्या है निउस क्लिक में बहुत-बहुत स्वागत है मनोज जी आपका हम अपने दर्शकों को बता दें कि मनोज जी उसी इलाके से आते हैं जहां से योगी जी वापस पहुचे हैं समाजवादी पार्टी और भाजपा के भीतर इसका कितना असर है और आखिर योगी को वापस क्यों गोरखपूर आना पड़ा देखिए यह दोनों एक दूसरे से जुड़े ही सवाल है कि अगर यह इतने बड़े संख्या में पिछणों का आवाजाही मैं इसको आवाजाही नहीं करता बलकि कहता हूं कि बीजेपी के अंदर पिछणों का विद्रो हुआ है और इसकी जो पृष्ट भूम है इसकी जो कहानी है वो 2017 के चुनाओं के बाद जब योगी आधितनात को मुखंत्री बना दिया गया तभी लिख दे गई थी और वो अब एक उसका प्रतिफलन आज देखने को मिल आए कि अगर यानि आप कहना चाहते हैं जो ठाकुरों की सरकार वाला पूरा कॉंसेट गया नीचे थाकुरों की सरकार है तो उसके खिलाफ पिछड़ी जातियों ने विद्रोह किया है यही मैं काना चाहता है कि उसी दिन जिस दिन उन्होंने मुखंत्री के रूप में सबत ली उसी दिन जो पिछड़े बर के नेता थी पिछड़े बर के नेता बीजे कि देखिए कि दो साल बाद 2019 सबसे पहले भारती स्वाज पार्टी के अलग हुए और उसके बाद विधान सभा में के अंदर सो सदिक धरने पर बैठ गया थे यह एक अभुद्पूर घटना थी लेकिन उसको दवाया गया जो सी एनार्ची अंदोलन को बहुत ही कुरता ठीक उसी समय होई थी 2019 के दिसंबर के आसपास तो उस समय भी वाजपान नेतिक्तु ने इसको समालने की कोई कोई कोशिस नहीं की और फिर जो पंचाय चुनाओ हुए हैं तो उसमें यह खुल कर दिख गया कि पंचाय चुनाओ जो की बीजेपी बहुत ही ब्योस्थित से लड़ रही थी मुझे याद है कि वियार का चुनाओ होने के तुरंद बाद राधा महान सिंग को यूपी का प्रभारी बनाय गया था और उनके नेतिक्तु में पंचाय चुनाओ की तैयारी शुरू हो गई थी दोसरी तरब जो विपच्छी दल थे वह इस तरह से पंच चुनाओ बीजेपी पीछे चली गई और सपा नंबर वन पर आ गई तो उस समय पंचाय चुनाओ में भी पिछड़ों की एकता और पिछड़ों का जात्तर वोट सपा की तरब दिखा था यहां तक कि कुछ दलितों का भी एक बर्ग ने सपा को समर्थन किया था इसी के वज तो परिवर्तन को लेकर एक चर्चा छिड़ गई थी और तमाम उसके बैश और एक रिपोर्ट भी जो यूपी से गई उनके संग्ठर मंत्री बियाल संतोस के द्वारा उस समय भी तमाम नेता जो है उन्होंने उस समय भी बहुत सारे जगा रिपोर्ट आई थी और लिखी दोस्तों जो दिखता है वह होता नहीं और जो होता है वह दिखता नहीं प्रधान मंत्री नरेन मूदी जी के साथ आजकल अकसर कुछ ऐसा ही होने लग गया है अब देखिये ना वर्ल्ड एकनॉमिक फोरम में भाशन देते देते संभवता उनका टेली प्रॉम्टर डगा द गया दुख और परेशानी इस बात की है कि वह अपने आप एक शब्द भी सही सही नहीं कह पाए जब टेली प्रॉम्टर डगा दे गया टेंप्रामेंट हम भारतियों का टैलेंट जिस क्लास अप सुना रहा है ऐसा होना कोई बड़ी बात नहीं है यह सब होता रहता है मानविय भूल का हिस्सा माना जाना चाहिए बस इस से उनके भक्तों के उपर बहुत दबाव आ गया क्योंकि वो लगातार इस बात पर बैटिंग करते रहे हैं कि मोदी जी जैसा भाशन कोई नहीं दे सकता घंटों दम मारो दम के अंदाज में उनके किस्से बनाते सुनाते रहे हैं उन्हें बहुत गहरा धक्का लगा तो देखिए डैमेज कंट्रोल करने के लिए सोशल मीडिया और ट्वीट पर उनकी भक्तों की टोली कैसे मैदान में कूदी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा इसमें ट्वीट का अमबार बहुत जबरदस्त है एक ही फैक्टरी से बन कर आई ये ट्वीट एक ही ट्वीट कौमा फुल स्टॉप सब वैसे ही वैसे और सारे लोग एक साथ बता रहे हैं कि यह मोदी जी की गरबड़ी नहीं य कुछ और मामला है बस सरा सा मज़ा किरकिरा हो जाता है तारीफ उस तरह से नहीं बांद पाते जिस तरह से पहले बांदते रहते हैं अब इसका कनेक्शन अगर आप सीधे जोड़िये कि पंजाब में जब मोदी जी ने दुहाई दी कि उनके उपर जान का खत्रा हो गया वह पर भी भूल गए थे वह पहचान नहीं पाये थे शायद कि उन्हें उनके पार्टी के कारकरताओं नहीं घेर लिया था उस समय जिस समय किसान वहाँ पर विरोध में बैठे हुए थे और उसके बाद सारा का सारा नरेशन चलाने की कोशिश की गई थी कि प्रधान मंत्री के खिलाफ किसान थे वह तो शुक्र है पैनी निगाह का उस वीडियो का जो सामने आया जिस से पता चला कि भाश्पा का जंडा फैराते हुए मोदी जी के आसपास मोदी जी के भक्त ही थे सवाल बहुत साफ है दोस्तों जो दिखाई देता है जो दिखाया जा रहा है उस पर बहुत पैनी निगाह बनाई रखनी चाहिए और इसमें हमें आपकी मदद चाहिए कि हम पूरी सतर्कता के साथ जो गरबडियां हो रही है जो दिखाया जा रहा है वह सच के रूप में आ करिए शेयर करिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचाईए खोच खबर न्यूस क्लिक शुक्रिया